हाई अवरिबन नेट क्या होता है नेशनल एलिजबिलेटी टेस्ट कौन-कौन सी कंडुक्टिंग बोडी जो है वो नेट का एक्जामनेशन कराती है तो आई हो आप देख रहे होंगे पीछे यूजी सी नेट बहुत फेमस है एना CSIR NET, ICAR NET और SET यानि की स्टेट एलिजबिलेटी टेस्ट सो वैलकम डू दो सेशन माइनम अभिश्वेक कौशिक आज हम इन पूरे जितने भी चार आपको दिखाए दे रहे हैं इनकी कंडुक्टिंग बोडी क्या है कब-कब एक्जामनेशन होता है क्या-क्या एलिजबिले कंडुक्ट होता है जून में और दिसंबर में जून का एक्जामनेशन अभी पास में आपको पता है 18 जून को एक्जामनेशन होने जा रहा है UGC NET का ICAR NET क्या होता है और इसकी कंडुक्टिंग बोडी जो है वो AC ASRB है ICAR को हम बोलते हैं Indian Council of Research eligibility test और इसकी है इसको हम बोला जाएगे इसको हम बोलते है Agriculture Scientist Recruitment Board ठीक है यह पूरा का पूरा एक्जामनेशन आपका बेस्ट है एक्रिकल्चर के ऊपर तो जो भी लोग एक्रिकल्चर से मास्टर्स करते हैं वो इस एक्जामनेशन को दिफिल कर सकते हैं फिर नेक्स्ट आता है हमारे प CSIR जो है वो है आपके पास Council of Scientific and the Industrial Research ठीक है यह एक्जामनेशन अगर हम बात करें जो लोग Science Medium से होते हैं Maths और Science के Background से होते हैं वो यह एक्जामनेशन देते हैं फिर है Next Set State Elisibility Test जिसको जो कंड़क्ट करती है वो करती है State Academic Authority जो भी स्टेट के according होगा हर एक स्टेट के अलग- अगर हम बात करें स्ट्रीम की जो मैं अभी आपसे बता भी रहा था है ना तो जो स्ट्रीम है आपकी अगर हम बात करें हर एक की स्ट्रीम भी अलग-अलग होगी ऑविस है जो Social Sciences और Languages वाले पेपर है उसमें UGC Net का पेपर होता है Humanities के जितने subjects होते हैं वो आपका UGC Net मे आपका पूरा का अगरिकल्चर बेस्ट रहता है तो जिन्होंने भी मास्टर में अगरिकल्चर किया हुआ है वो ICIR को दे सकते हैं Maths & Science वाले CSIR को देंगे अबवेस है All subject related to Net or CSIR के जो होंगे वो सेट भी दे सकते हैं है ना next topic या next line जो हमारे पास है number of the time exam conducted कब-कब examination यह होते हैं UGC Net का दो जैसे मैंने अभी आपको बताया तो कि जून और दिसम्बर में होता है नहीं कि दो बार conduct किया जाता है यह एक साल में एक बार ही होता है CSIR भी क्योंकि National Testing Agency के थ्रू ही किया जाता है तो यह भी दो बार होता है और State Eligibility Test यानिकी सेट भी एक बार ही होता है ठीक है exam pattern बहुत ज्यादा different है सबका अगर हम देखे तो because क्यूंकि आपको पता है CSIR UGC Net के अगर हम बात करें तो 300 number का paper होता है जिसमें 100 number paper 1 के होते हैं और 200 number paper 2 के होते हैं paper 1 में 50 questions पूछे जाते हैं 100 number number का paper होता है question 2 number का होता है ऐसे ही जो paper 2 है उसमें 100 question पूछे जाते हैं 200 number के होते हैं खुल मिलाकर 300 number का paper है तीन गंटे की timing आपको मिलती यानिकी 160 मिनट मिलेगे और कोई भी negative marking इसमें नहीं होती जैसे आपको पता है आई-सी आर में आपका क्योंकि साल में examination होता है तो 150 marks का होता है दो गंटे का आपको time मिलेगा अच्छा अराम से आप कर सकते हो handle इसको ऐसी CSIR NET और UGC NET कुछ-कुछ सेम है बिकोज conducting body इनकी सेम है ना 200 marks का है तीन गंटे का paper आपको मिलता है करने के लिए यहां पर 300 marks का paper है और तीन गंटे का time आपको मिलता है तो अगर आप इंडिया में क्योंकि अभी तक NET के examination अगर आप दे रहे हो तो कोई भी strength ऐसा नहीं होगा जो चारो NET के exam दे सकता फिर उसको master आपकी agriculture में भी करनी पड़ेगी humanities में भी करनी पड़ेगी science से भी करनी पड़ेगी और set यानि कि state eligibility की जो concern UGC NET और CSIR के वो सारे subject यहां पर आएगे तो कोई कैसे कैसे यह चीजे चल रही है अगर मैं eligibility की बात करूं एक बर क्या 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 eligibility है अगर सबकी एक बर थोड़ा highlight मैं बता दूँ आपको है ना कि eligibility की बात करते है master's degree आपको चाहिए है ना ओवेस है master degree चाहिएगी आपी यहां master related to agriculture तो जितने भी agriculture related subjects है उसमें आपको ACA IR जो है वह आपको master degree चाहिएगी master degree relevant subject CSIR की है ना क्यूंकि वहां पर भी 3-4 options आपके खुल जाते है जो math and science से जिन्होंने master's किया हुआ है वह CSIR का दे सकते हैं ठीक है साथ में जो लोग B.Tech है यानि कि 4-year degree जिनके पास है वह भी CSIR दे सकते हैं बट उनके पास उसी concern में degree होनी चाहिए next जो set है वह भी master degree चाहिए relevant subject में तो अगर हम बात करें पूरा net जो है इंडिया में वह चार तरह किसे आप दे सकते हो जिसमें भी आपको जाना है वह according to the situation होगी है ना अगर आपको UGC net देना यानि कि जो humidity वाले student आप वह यह examination देंगे जो agriculture वाले हैं वो net यहां से दे सकते हैं CSIR जो science background वाले हैं या baths background वाले हैं वो यह दे सकते हैं और state eligibility test यानि कि state authority जो conduct कराएंगी वो set दे सकते हैं यह क्योंकि एक साल में एक बरी होता है तो हर state का set जो होगा वो अलग अलग ही होगा obvious है वो depend करेगा state wise ठीक है तो इस वीडियो में यहां तक ही था net के बारे में पूरी information इस वीडियो में आई होप आपको मिल गई होगी मैं उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो like कर देना session को share कर देना अपने दोस्तों के साथ और मिलते हम next session में तब तक के लिए bye bye take care and channel को subscribe जरूर कर लेना thank you so much bye bye take care कर दोस्तों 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 क